इस वक्त की बड़ी खबर सहडोल से है जहां बेवहारी थाना छेतर के टहकी गाउं में बरातियों से भरी पिकप बाहन अनियंत्रित होकर पलट गई हाथसे में पाच बरातियों की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई वही 36 लोग गंभीर रूप से घायल हो गए बता दे कि जैसिंग नगर थाना छेतर के धोलर गाउं से देवलोंद के धोल गाउं बारात जा रही थी तभी ठीकी के तपोवन धाबे के समीब तेज रफतार पिकप वाहन अनियंत्रित होकर पलट गई हाथसे में घायल 13 लोगों को गंभीर हालत में मेडिकल कॉलेज सहडोल इलाज के लिए रिफर कर दिया गया है वही 23 अनिय घायलों का इलाज सिविल अस्पताल में चल रहा है मृतकों में एक 15 वर्स का किसोर भी सामिल है वहीं दुरगटना के बाद चालक मौके से फरार है जिसकी तलाज पुलिस कर रही है मामले में मर्ग कायम कर पुलिस जाच में जुटी है जी बताई यह कैसे घटना हुई है घटने यह जी बताई तेज रप्तार में रहा और फिर पल्टी खा गया है तेज रप्तार ससर गोड में अचानक बुलाई में अचानक वो प्रेकमारत पलड गया थी कितने बजी घटने दस बजी रात कल राजवाटिका विवाखर सर्वसुवधायोक्त प्राकर्धिक सुन्दर्दा से ओट प्रोध राजवाटिका विवाखर में इंगेजमेंट, तिलक, शादी, रिशेप्शन, वेडिंग शूट, जन्दिन पार्टी, जन्मासा सहित, आन्यकारिक्रमों के लिए विवाखर उपलप्त अपने मांगलिक कारेक्रमों को यादगार बनाएं शहर के मर्ध वातानुकूलित राजवाटिका मेरिज कार्डिन के साथ, हमारा पता है राजवाटिका मेरिज कार्डिन, नैशनल हाइवे, जूला मूर, भुंदहा, रिवा, अधिक चानकारी के लिए संपत करें, 98270-04251 कर दो करें राजवाटिका